Everyone, welcome to Asset B channel और I am Aditya Singh. इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Social Science आपके चैप्टर वन के क्वेश्चन आंसर को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका फर्स्ट क्वेश्चन है choose the right answer from the four alternatives given below, यानी आपको चार आंसर्स दिए हुए हैं, उनमें से किसी एक को टिक करना है जो करेक्ट है। तो पहला क्वेश्चन है, बता रहा है कि the Tropic of Cancer does not pass through. जो आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो कहाँ से होकर नहीं जाता है, कहाँ से नहीं गुजरता है। यदि आपको याद हो मैप दिखाया गया था जैसे कि ओके, तो आप सब ये सब देख रहे हैं आपके कंट्री का मैप है। तो यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की जो लाइंस है वो गुजरात से होते हुए मध्य प्रदेश, वेस्ट बंगाल और इधर त्रिपुरा, मिजोरम से होते हुए ये गुजरती है। तो चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ हम। तो आपका एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे उड़ीसा, बिल्कुल हाँ उड़ीसा हो जाएगा। उड़ीसा से आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है नहीं होकर गुजरता है, ये आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका the eastern most longitude of India is, यानी ईस्टर्न मोस्ट जो आपके पूर्वोत्तर क्षेत्र है इंडिया का जो झुकाव है वहाँ का लॉन्गिट्यूड कितना है, तो वहाँ का लॉन्गिट्यूड है आपका 97 degree 25 minute east east. Third question है आपका Uttaranchal, Uttar Pradesh, Bihar, West Bengal and Sikkim have common frontiers with. तो कॉमन फ्रंटियर्स में होता है जो कॉमन मीन्स होता है जो दोनों में जो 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 लैंड बाउंड्री है वो साझा करती हूँ, तो फ्रंटियर्स मीन्स होता है लैंड बाउंड्रीज। तो इसमें से उत्तरांचल, उत्तर प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल एंड सिक्किम की वो कौन सी है, मतलब कि वो कंट्री है यहाँ पे जो कि जिसकी बाउंड्री जो है शेयर करती है, तो वो कौन सी है, नेपाल है। तो इसमें हो जाएगा आपका नेपाल। नेपाल से इन सभी स्टेट के जो कंट्री बॉर्डर है, लैंड बॉर्डर है, फ्रंटियर्स वो शेयर होते हैं, कॉमन है। फोर्थ है आपका if you intend to visit Kavaratti during your summer vacations you which one of the following union territories of India you will be going to. यानी यदि आपको गर्मियों की छुट्टी में समर वेकेशन में आपको कावरत्ती का सफ़र करना हो, ट्रेवल करना हो, तो आप अगर वहाँ पर जाना चाह रहे हो तो आप भारत के किस यूनियन टेरिटरी से होके जाओगे, तो उसका सही आंसर क्या हो जाएगा, बिल्कुल हाँ लक्षद्वीप आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका my friend hails from a country which does not share land boundary with India, identify the country. यानी मेरा दोस्त और किसी देश में रह रहा है और वो जिस देश में रह रहा है उस देश की जो लैंड बाउंड्री है ना, वो जो है, जो लैंड बाउंड्री है वो हमारे भारत देश से जो है ना वो शेयर नहीं करता, मतलब उसकी बाउंड्री दोनों की, उस कंट्री की इस कंट्री की कॉमन नहीं है। तो इसमें से कौन से वो कंट्री है, तो जी हाँ भूटान से भी हमारा जो है लैंड जो बाउंड्री जो वो शेयर होता है, बांग्लादेश से भी होता है, नेपाल से भी होता है, तो क्या नहीं है ताजिक से, ताजिकिस्तान, तो आपका आंसर हो जाएगा ताजिकिस्तान।
नेक्स्ट की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर टू। इसमें अब अब आपको थोड़ा सा आंसर लिखने होंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है name the group of lying in the Arabian Sea. तो अरबियन सी में लाई करने वाले कौन से वो हैं आइलैंड है, तो वो आपका हो जाएगा लक्षद्वीप। सेकेंड क्वेश्चन है आपका name the countries which are larger than India. उन देखिए इंडिया हमारा जो है पूरे वर्ल्ड में यदि लैंड फॉर्म रिस्पेक्ट टू बात करें तो सेवेंथ नंबर पर आता है लार्जर कंट्रीज़ में। तो ये कौन-कौन से ऐसे कंट्री सिक्स बचे जो कि हमारे कंट्री से ज़्यादा बड़े हैं, तो उनके कौन-कौन से नाम है देखिए। सेकेंड है यहाँ पे Russia, Canada, China, USA, Brazil and Australia, ये कंट्रीज है। इसका आंसर ये हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन है आपका which island group of India lies to its south east, यानी हमारे भारत देश के पूर्वोत्तर में, पूर्व और दक्षिण के हिस्से में कौन सा आइलैंड जो है बिलोंग करता है या लाई करता है, तो उसका आंसर हो जाएगा आपका Andaman and Nicobar group of island, बिल्कुल हाँ। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इसमें का है एक और, which is which island countries are our southern neighbours. हमारे दक्षिणी में साउदर्न मोस्ट में कौन से आइलैंड है, तो वो का कौन से हैं आपके मालदीव्स हैं और श्रीलंका है। थर्ड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। The sun rise two hours earlier in Arunachal Pradesh as compare to Gujarat in the west, but the watches show the same time, how does it happen. यानी कि जो सन है वो जो है राइज कर रहा है अरुणाचल प्रदेश में, और वो गुजरात की तुलना में वहाँ पे दो घंटे मतलब लगभग पहले ही वहाँ पे सूर्योदय हो जाता है। तो फिर भी अब बताइए कि पूरे जगहों पे, सभी जगहों पे जो वॉचेज हैं, जो घड़ियाँ हैं, वो सेम टाइम कैसे दिखाती हैं, कैसे, how does this happen, कैसे होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा बहुत सिंपली देखिए, from the longitudinal extent of India is observe, observe that the longitudinal expanse is about thirty degree from west to east. यदि आप लोगों को मैप याद हो तो बताया गया था कि गुजरात से यदि देखें हम अरुणाचल प्रदेश की तरफ तो दोनों में 30 डिग्री का जो है लैप्स हमें लॉन्गिट्यूड में दिखाई देता है। तो इस वजह से जो है वहाँ पे समय में अंतर होता है, लेकिन यह समय का अंतर हमें घड़ियों में क्यों नहीं दिखाई देता है, तो this means that there would be a time lag two hours approximately from Gujarat to Arunachal Pradesh, ये तो ठीक है। To avoid such differences in local time, Indian Standard Time has been fixed to give the whole country a union time, uniform time. तो जो, अ, ये, मतलब ये जो लैग हो रहा है ना टाइम का, जैसे कि, अ, फिफ्टीन, अ, वन आवर फिफ्टीन जो फिफ्टीन डिग्री पे वन आवर जो है आपका डिफरेंस आ जाता है, तो थर्टी डिग्री है तो यानी टू आवर का हमें लैग देखने को मिलता है। तो घड़ियों में सेम टाइम हमें क्यों दिखता है, तो इसके लिए हमारा जो है लोकल टाइम जो होता है ना किसी जगह का, वो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के रूप में फिक्स किया जाता है पूरे टाइम, पूरे वर्ल्ड में, पूरे कंट्री में। इस वजह से हमें ये टाइम जो हम घड़ियों में देखते हैं वो सेम देखते हैं।
एक और कारण है कि जो सन का राइजेज है अरुणाचल प्रदेश में ना, वहाँ पे दो घंटे पहले इसलिए भी हो जाता है क्योंकि वहाँ का जो लॉन्गिट्यूडनल डिग्रीज है ना वो ज़्यादा है और थर्टी डिग्री ज़्यादा है, वहाँ पे ज़्यादा है तो सूर्य जल्दी दिखने लगता है और गुजरात की तरफ नीचे है तो इसलिए गुजरात में दो घंटे का हमें डिफरेंस देखने को मिल जाता है सूर्योदय में, सनराइजेज में। इसमें थोड़ा सा और आप लिख सकते हैं कि इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, अच्छा ये तो हो गया, the local time of standard meridian of 82 degree 30 minute east is observe as the standard time by the whole country. तो जो हमारा लोकल टाइम है और स्टैंडर्ड मेरिडियन है वो कितना है माना जाता है, 82 डिग्री और 30 degree east, thirty, thirty minute east. तो इ-, इस वजह से ये पूरा इसी बेस पे पूरी घड़ियाँ और जो वॉच मिलाए जाते हैं बनाए गए हैं स्टैंडर्ड टाइम, तो इस वजह से पूरे कंट्री में हमें सेम टाइम देखने को मिलता है। तो वही कह रहा है लास्ट में, because of this reason we find the find that the sun rise two hours earlier in Arunachal Pradesh as compare to Gujarat in the west, but the watches show the same time. यही कारण है और यही बस रीज़न है कि अरुणाचल प्रदेश में दो घंटे पहले सूर्योदय हो जाता है कम गुजरात के कंपेयर में, फिर भी घड़ियाँ सेम टाइम दिखाती हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर फोर जो कि है the central location of India at the head of Indian Ocean is considered of great significance why. तो जो, अ, हमारा जो सेंट्रल लोकेशन है इंडिया का, हमारे इंडिया का पूरे ग्लोब में आपको याद हो तो कैसा लोकेशन है, सेंट्रल लोकेशन है। और किससे सेंट्रल लोकेशन है, इंडियन ओशियन के सेंट्रल में, यानी जो हमारा इंडियन ओशियन है जिसे आप, हम्म, प्रसा-, अ, हिंद महासागर कहते हैं, तो वो उसके बीचों बीच में हमारे इंडिया का लोकेशन है। तो ऐसा होना है तो क्या अच्छी बात है इसमें, मतलब इसको सिग्निफिकेंस बहुत ही महत्वपूर्ण क्यों माना जाता है, ऐसा क्या काम हो जाता है, ऐसे कौन सी फ़ायदे हो जाते हैं हमारी कंट्री को, तो उसी बारे में हमें लिखना है। तो क्या है देखिए, the central location of India at the head of the Indian Ocean is considered of the great significance because first A हो जाएगा आपका, it has given India a strategic advantage due to the trans Indian Ocean routes which connect the countries of Europe in the west and the countries of East Asia. तो देखिए सबसे बड़ी बात ये है कि जो हमारे इंडिया का जो स्ट्रेटजिक एडवांटेज है इस प्रशांत, अ, हिंद महासागर में बीचों बीच होने से, सेंटर में होने से, वह यह है कि जो उसके आसपास की जो कंट्रीज हैं, जैसे यूरोप है, जैसे वेस्ट पश्चिमी तटों के आसपास की जो कंट्रीज हैं, चाहे वो ईस्ट ऑफ एशिया की तरफ के हों, उन वो सभी, ये सभी जगह जो है ना वो नज़दीक पड़ते हैं। इस वजह से वहाँ पर आना जाना बहुत ही जल्दी हो जाता है और इस वजह से हमारा इस ये चीज़ हमें बहुत ज़्यादा स्ट्रेटजिक एडवांटेज देती है।
सेकेंड क्या रीजन है, क्यों सिग्निफिकेंस माना जाता है, तो सेकेंड हम ये लिख सकते हैं कि this helps India to establish close contact with East Asia, Africa and Europe from the western coast and with the south south east and East Asia from the eastern coast. तो जो पूर्वोत्तर का जो कोस्ट है, देखिए, अ, स-, सी और लैंड, इस दोनों के बीच का जो जगह होता है ना, जो जहाँ पे दोनों मिलते हैं उसी को कोस्ट कहते हैं। तो जो हमारे भारत, जो हमारी कंट्री है, अगर हम आपको रुकिए एक सेकंड में बता रहा हूँ, जैसे कि मा-, हमारे आपको अगर फिगर याद होगा आपके कंट्री का तो आपको पता होगा कि किस तरह से, अ, उसमें ईस्टर्न कोस्ट किधर है और वेस्टर्न कोस्ट किधर है, साउदर्न कोस्ट किधर है। तो उसमें जो है, तो इस तरह से हम लोग ये देख सकते हैं कि, अ, जो पश्चिमी के तट हैं और जो दक्षिण के जो हिस्से हैं और जो पूर्वी पूर्वोत्तर हिस्से हैं वो ज़्यादा जो है स्टेब्लिश हैं, मतलब किस लिए कन-, कनेक्ट करने के लिए एक दूसरे को। वहाँ से आप बहुत सारे पोर्ट हैं, बंदरगाह हैं, जहाँ से आप आसानी से एक दूसरे कंट्रीज़ में जा सकते हैं और अपना ट्रेड जो है स्टेब्लिश कर सकते हैं या खुद को कॉन्टैक्ट के रूप में किसी भी कंट्री से स्टेब्लिश कर सकते हैं। तो इस वजह से भी ये ज़्यादा हेल्प मिलती है हमें, तो यह भी जो है मेन सिग्निफिकेंस माना जाता है। सी ऑप्शन क्या लिख सकते हैं हम लोग, the vast coast line and natural harbours have benefited India in carrying out trade and commerce with its neighbouring and distant countries since ancient times. तो प्राचीन समय से ही यह जो हमारे भारत का जो कंट्री देश जो है हमारा, इसका जो लोकेशन है, यह कुछ इस तरह से लोकेशन है कि ये जो कोस्टल लाइन है नेचुरल, यानी जो नेचुरल हार्बर्स है वहाँ पर जो है ना वो प्राकृतिक रूप से ही बना हुआ है। तो इस वजह से जो है कॉमर्स और बहुत सारे ट्रेड को, जैसे सामान को कैरी कर ले जाना, यहाँ से एक स्थान दूसरे स्थान पर ले जाके उसको सेल करना, ये सारी चीज़ें आयात निर्यात एक्सपोर्ट इंपोर्ट ये सब बड़े आसानी से हो जाता है। इसलिए सी ऑप्शन भी हमारा बता रहा है कि सिग्निफिकेंस होता है। डी क्या है, it has given India a distinct climate than the rest of an Asian continent. तो पूरे एशिया का जो कॉन्टिनेंट है ना, उसकी तुलना में यदि हम देखें तो जो हमारे इंडिया का जो क्लाइमेट है ना वो बहुत ही डिस्टिंक्ट है, यानी कि मध्यम है। मध्यम का मतलब ये होता है कि न ज़्यादा ठंडी है न ज़्यादा गर्मी है, मतलब सब कुछ नॉर्मल है। जबकि इधर अदर एरिया में देखें, जैसे कि मान लीजिए नॉर्थ साइड में देखते हैं तो वहाँ पे हिमालयाज़ के रेंज आ जाते हैं, वहाँ पे तो ठंडी ठंडी पड़ती रहती है। उसी तरह अगर हम अपने वेस्ट और नॉर्थ, नॉर्थ वेस्ट की तरफ जाएँ तो वहाँ पे आपका डिजर्ट एरिया आ जाता है, वहाँ पे अलग ही टेम्परेचर रहता है। लेकिन हमारे जो इंडिया का जो लोकेशन है ना सेंटर में, वो भी प-, इंडियन ओशियन में, तो वो इसलिए जो है ना यहाँ पे ना तो ज़्यादा ठंडी रहती है और ना ही ज़्यादा गर्मी रहती है। और नेक्स्ट है लास्ट आपका, इसलिए यह भी मतलब डी ऑप्शन से भी यह प्रूफ हो जा रहा है कि भाई यह भी जो है काफ़ी ज़्यादा सिग्निफिकेंस है, यानी हमारे इंडिया को इंडियन ओशियन के सेंटर में होने से। चलिए लास्ट है, no other country has such a long coastal line on the Indian Ocean as India. जिस तरह से भारत फैला हुआ है इंडियन ओशियन में, जिस तरह से उस, अ, इसके कोस्टल लाइन फैले हुए हैं, उस तरह से इसके कंपेयर में कोई और कंट्री नहीं है, इसीलिए यह एक भी, यह भी एक महत्वपूर्ण सिग्निफिकेंस है।
It is uh, India's eminent position in the Indian Ocean which has given the name of an ocean after it. और यही कारण है कि uh, सबसे ज़्यादा सूटेबल हमारा कंट्री ही है इस ओशियन में, इसलिए इसका नाम जो है, इस ओशियन का नाम जो है इंडियन ओशियन रख दिया गया है। तो इस तरह से आपका वीडियो कंप्लीट हो गया है। और इसमें कुछ टॉपिक आपको नहीं समझ में आए होंगे तो आप वो क्या कर सकते हैं कि आप वीडियोस को देख लीजिए, ग्रुप प्लेलिस्ट में प्रोवाइड करा दे रहा हूँ, उसमें सभी इस पे एक एक टॉपिक पे आपके वीडियो बनाए गए हैं, तो आप उसको देख के बड़े अच्छे समझ सकते हैं कि लॉन्गिट्यूड क्या होता है, कौन से कोस्टल लाइन है, मैप क्या है, और कैसे कैसे कंट्रीज हमारे बने हैं, कैसे पहले इंडिया कहाँ था, तो ये सारी चीज़ें आप उसमें देख सकते हैं बड़े आसानी से। Thank you.